नमस्कार दोस्तों, only super quiz YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हमने आर्टिकल्स पार्ट थ्री भी पढ़ लिया था, यानी आर्टिकल चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है। आपने नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर वो ज़रूर देखें, वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है english grammar का। और अब हम शुरुआत करने जा रहे हैं नए टॉपिक से, जिसका नाम है modals. Modals एक वर्ब की टाइप है। मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। मान लीजिए ये वर्ब है, ये इसमें दिख नहीं रहा होगा, मैं थोड़ा आगे बताता हूँ। अभी मॉडल से स्टार्ट करते हैं। ये modals होते हैं, ये होते हैं तेरह, यानी थर्टीन होते हैं टोटल मॉडल। आपने बचपन में modals के बारे में थोड़ा सा पढ़ा होगा, मैं इसमें थोड़ा सा बता देता हूँ। Modals तेरह होते हैं। पहला मॉडल होता है can, could, may, might, would, will. Would like to नहीं होता है। यूज टू, शुड, शुड और शैल। शैल का पास्ट होता है should. Must, ought to, dare, need, ये थर्टीन होते हैं, इन्हें हम मॉडल बोलते हैं। एक और पॉइंट, ये जो यूज टू है, ये आपको यूज टू दिखाई दे रहा है, ये मॉडल एवं एडजेक्टिव, यानी मॉडल तो यूज होता ही है, लेकिन एडजेक्टिव यानी विशेषण के रूप में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं हम। अब एग्ज़ाम में इम्पोर्टेंट इनके रूल्स होते हैं, यानी कहाँ पर ये यूज होंगे, तो हम के हम इनके रूल से ही शुरुआत करते हैं। पहला रूल है कैन और मे, ये दोनों सेम होते हैं अर्थ में, जिसका अर्थ है सकता है, सकती है, सकते हैं। इनका मतलब तो एक ही होता है, सकता है, सकती है या सकते हैं। और यूज भी एक जैसे होते हैं, सब्जेक्ट कैन में प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म फिर ऑब्जेक्ट। पर अब इनमें एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है जो बच्चे समझ नहीं पाते हैं, आज मैं आपको समझा देता हूँ। ये है एग्जाम्पल समझिए, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ। अब आप इसका इसमें बताइए क्या लगेगा, कौन सा मॉडल लगेगा। इसमें जो मॉडल लगेगा वो मे लगेगा। अब मे क्यों लगा, कैन क्यों नहीं लगा, ये डाउट अभी क्लियर करते हैं। ध्यान से देखना, ये जो मे है, इस ये मे है, इसका जो यूज़ होता है, मे का यूज परमिशन लेने के लिए होता है, और परमिशन और कैन का यूज भी परमिशन लेने के लिए होता है। फिर दोनों में डिफरेंस क्या है? जब मान लीजिए आप अपने भाई से परमिशन ले रहे हैं, रिश्तेदार से जो आपसे छोटा है या आपके बराबर है, तब आप कैन का यूज करेंगे, यानी वो अनौपचारिक जब आपको परमिशन लेनी हो, इनफॉर्मल जब आपको परमिशन लेनी हो, यानी अपने सहयोगी से जो आपके साथ पढ़ता है, पड़ोसी से जो आपसे छोटा है, इनसे लेनी हो, तब आप कैन का यूज करेंगे। और जब आपको किसी रेस्पेक्टेड पर्सन यानी जो आपसे बड़ा है, आ, या कोई अधिकारी है उससे परमिशन लेनी हो तब हम मे का यूज करेंगे। समझ में आ गया? जब कोई आपसे बड़ा है तब तो आप मे का यूज करेंगे, और जब कोई आपके बराबर है, आपसे छोटा है, आपका भाई है, तब हम वहाँ पर कैन का यूज करेंगे। फैमिली मेम्बर्स में भी कैन का ही यूज करेंगे। समझ में आ गया? ये डाउट क्लियर होगा। मे का यूज अपने से बड़ों के लिए किया जाता है, लेकिन कैन का यूज अपने साथ वाले या अपने से छोटे वालों के साथ किया जाता है। तो इसमें जो मॉडल यूज होगी वो होगी मे आई कम इन। इसकी इंग्लिश बनेगी मे आई कम इन। इसको हम कैन आई कम इन नहीं कह सकते। आगे बढ़ते हैं। अब मे और कैन का यूज परमिशन यानी संभावना, परमिशन संभावना नहीं होता है, पॉसिबिलिटी के लिए होता है। मे और कैन का यूज पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी के लिए भी मे का यूज होता है और कैन का यूज होता है। अब देखिए कहाँ पर मे का यूज होगा और कहाँ पर, जब जहाँ पर कम संभावना हो वहाँ पर मे का यूज, जहाँ पर ज़्यादा संभावना हो वहाँ पर कैन का यूज। याद रखिए, जहाँ पर कम संभावना हो वहाँ पर मे का यूज, जहाँ पर ज़्यादा संभावना हो वहाँ पर कैन का यूज। तो ये डाउट भी आपको क्लियर हो गया होगा कि मे कम संभावना के लिए, कैन ज़्यादा संभावना के लिए। अब इसके लिए एग्जाम्पल देखते हैं। ही, यहाँ पे डैश छोड़ देते हैं, लिफ्ट, ये लिफ्ट मतलब उठाना, दिस स्टोन मतलब अब यहाँ पे भरिए आप कुछ, पहले मैं भरिए, मतलब इनके यूज से सेंटेंस का मतलब पूरा चेंज हो जाता है। He may lift the stone, he may lift the stone. अब इसका, अब यहाँ पर हमने मे भर दिया, मे भर दिया तो इसका अर्थ बन जाएगा कि वह पत्थर, वह शायद पत्थर उठा सकता है। और हमने अगर कैन भर दिया, he can lift the box, अब हमें कंफर्म हो गया कि वह उठा सकता है। अगर मे भर दिया तो शायद लग जाता है, और अगर कैन भर दिया तो कंफर्म हो जाएगा कि वह उठा सकता है। समझ में आ गया? जैसे कई बच्चों का इंग्लिश से बहुत डर होता है। अब मैं कहूँ ही या शी मे क्रैक इंग्लिश, यानी वह शायद इंग्लिश क्रैक कर सकती है। और मैं ये कहूँ ही और शी कैन क्रैक इंग्लिश, अब मुझे कंफर्म हो गया कि वो पक्का कर सकती है। समझ में आ गया? मे के लिए कम संभावना, कैन के लिए ज़्यादा संभावना। आगे बढ़ते हैं। अब ये है कैन का यूज कहाँ पर होता है? मे का हवा चल सकती है। अब इसमें आप कंफर्म तो नहीं कह सकते कि चले ना चले, बारिश हो सकती है, अब हो या ना हो, मतलब कंफर्म नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे मे का यूज करेंगे, कैन का नहीं करेंगे। जब कम संभावना हो तो मे का, जब ज़्यादा संभावना हो तो कैन का। आगे बढ़ते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, ये हर एग्जाम में आता है। कैन का यूज कैपेसिटी, कैपेबिलिटी और पावर ये दिखाने के लिए आप कैन का यूज करते हैं।
जैसे कैपेसिटी दिखाते हैं किसी की, he can lift this box, यानी वह हम अब उसकी पावर बता रहे हैं कि उसके पास इतनी पावर है कि वह इस डब्बे को उठा सकता है। यानी कहीं पर भी कैपेसिटी, कैपेबिलिटी और पावर का यूज किया जाए तो आपको वहाँ पर कैन भरना है। जैसे कोई बच्चा है वो रात तक पढ़ता है, तब हम कहेंगे he can study till eleven P M, यानी कोई देर रात तक पढ़ सकता है। हम उसकी पावर कैपेबिलिटी बता रहे हैं कि वह पढ़ सकता है। ऐसे सेंटेंस में हम कैन का यूज करेंगे, मे का नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, एक और एग्जाम्पल आ गया, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ। अब इसमें मेरी कैपेबिलिटी बताई गई है कि मैं ये काम कर सकता हूँ, तो इससे पहले हम कैन का यूज करेंगे। और मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो मॉडल्स होते हैं, ये कैन तो एक मॉडल है, इसका हम यूज़ हम जब करेंगे वर्ब से पहले करेंगे। ये स्पीक वर्ब है, इससे पहले हम मॉडल का यूज करेंगे, हम और कहीं पर नहीं कर सकते। अगर क्वेश्चन मार्क हो तो ये आगे होगा, जैसे कैन आई स्पीक इंग्लिश, फिर क्वेश्चन मार्क। अब ये नहीं कर सकते आई स्पीक कैन इंग्लिश, ये गलत हो जाएगा। समझ में आ गया, वर्ब से पहले मॉडल का यूज किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, ये हमने देख लिया कैन का यूज। अब मे का यूज कहाँ पर कर सकते हैं? मे का एक रूल है, मे का प्रयोग सम्मान के साथ निवेदन करने या अनुमति लेने के लिए प्रश्नात्मक वाक्य में होता है। यानी सम्मान के साथ अगर किसी से आप अनुमति ले रहे हैं तब हम वहाँ पर, और वो क्वेश्चन है, तब हम वहाँ पर मे का यूज करेंगे। इसमें है may I use your room. अब आप किसी पर रोब तो नहीं झाड़ सकते, आप बस आप उससे प्रार्थना कर सकते हो या थोड़ी सी निवेदन कर सकते हो कि क्या मैं आपका कमरा यूज कर सकता हूँ। तो जब आपको बहुत निम्र विनम्र निवेदन से आपको अनुमति लेनी हो तब हम वहाँ पर मे का यूज करेंगे। जैसे may I come in sir, आपने देखा होगा may I come in sir बोलते हैं, इसलिए इसलिए ही बोलते हैं क्योंकि हम किसी टीचर से सम्मान के साथ हम निवेदन कर रहे हैं, किसी के साथ सम्मान के साथ निवेदन करना, तब हम वहाँ पर मे का यूज करेंगे। आगे बढ़ते हैं, कुड कैन के पास्ट के रूप में प्रयोग करते हैं, यानी जब कहीं पर कैन था, कैन का यूज हम पावर, कैपेबिलिटी, कैपेसिटी का यूज करने के लिए किया जाता है। तो कुड का यूज भी इसी के लिए होता है, कैपेबिलिटी, कैपेसिटी और पावर के लिए, पर पास्ट के लिए। ये जो कुड होता है, कुड का यूज हम कैन की जगह करते हैं पास्ट में। जैसे मैं इस काम को नहीं कर पाया, अब ये है मैं इस काम को नहीं कर पाया, ये ये सेंटेंस पास्ट का है और इसमें एबिलिटी बता रहा है, कैपेबिलिटी बता रहा है, इसलिए हम यहाँ पर कुड का यूज करेंगे। जब पास्ट में हो और एबिलिटी की बात की जा रही हो तब हम वहाँ पर कुड का यूज करेंगे। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। यहीं लिख रखा है कैन के पास्ट के रूप में कुड का प्रयोग करते हैं। जैसे I can cross the river, अब इसमें ना पास्ट की बात हो रही है इसलिए हम यहाँ पर कैन का यूज करेंगे। नीचे है I dash cross the river when I was young, जब मैं जवान था, जब मैं रिवर को पार कर सकता था, नदी को पार कर सकता था। अब ये जवान की बात की जा रही है यानी पास्ट की बात की जा रही है, इसलिए यहाँ पर कुड का यूज होगा, यहाँ पर कुड का यूज होगा। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। अब मे का पास्ट माइट होता है, मे का पास्ट होता है माइट। शायद तुम इस परीक्षा को पास कर सकते हो। मे का प्रयोग हम कम संभावना के लिए करते हैं। मे का प्रयोग, माइट का प्रयोग जब बिल्कुल कम संभावना हो, बहुत कम, तो शायद तुम इस परीक्षा को पास कर सकते हो। अब शायद लग रहा है यानी बहुत कम संभावना है तो माइट का यूज होगा। अब तुम इस परीक्षा को पास कर सकते हो तो इसमें मे आ जाता, अगर सिर्फ होता, शायद नहीं लगा होता तो मे आता, लेकिन शायद लगा दिया यानी कम संभावना है, इसलिए यहाँ पर माइट का यूज होगा। आगे बढ़ते हैं। वुड विल के पास्ट के रूप में प्रयोग करते हैं। अब विल हमने फ्यूचर में पढ़ा होगा, फ्यूचर टेंस में, टेंस तो सभी ने पढ़े होंगे। फ्यूचर में विल और शैल का यूज होता है, जिसका अर्थ होगा, होगी। विल के पास्ट के रूप में वुड का प्रयोग करते हैं। फॉर्मेशन सब्जेक्ट मैंने आपको बताया, वर्ब से पहले आपको मॉडल भरना है, वर्ब से पहले आपको मॉडल भरना है। उसने कहा कि वह खेलेगा, अब ये पास्ट की बात हो रही है इसलिए हम यहाँ पर वुड प्ले करेंगे। He said that he would play. और उसने कहा, जैसे एग्जाम्पल एक और देखते हैं, हम खेलेंगे, वी विल, विल नहीं आएगा, शैल आएगा, we shall play. We, I और वी के साथ, ये रूल तो आपको पता होगा, आई और वी के साथ शैल का प्रयोग करते हैं, आई और वी के साथ शैल का, और जो बच गए प्रोनाउन उनके साथ हम विल का प्रयोग करते हैं। ये तो समझ, ये तो पता होगा सबको। लेकिन जब अगर उल्टा हो, यानी हम इनको उल्टा भी यूज कर सकते हैं, जैसे आई के साथ हम विल का भी यूज कर सकते हैं, आई के साथ हम विल का भी यूज कर सकते हैं। कब? कुछ स्पेशल केस बताता हूँ मैं, नोट कर लीजिएगा आप। पहला, जब कमांड दे रहा हो, जब कमांड दी जा रही हो, C O double M A N D, जब कमांड यानी आदेश दिया जा रहा हो, तब हम वहाँ पर यू के, जब ये इंटरचेंज हो जाते हैं, जैसे आई और वी के साथ, आई और वी के साथ शैल लग जा, विल लग जाता है, और बाकी बच गए जो, उनके साथ हम शैल का यूज कर देते हैं।
जो बच गए उनके साथ शैल का अगर आदेश दिया जा रहा हो, लिख लीजिए आप, आदेश, वादा, धमकी, दृढ़ संकल्प और अनिवार्यता। ये पांच केस है। पहला है आदेश, कमांड, जैसे you shall leave the room at once. इसमें लिख नहीं रखा है पर आप थोड़ा सुन लीजिएगा। You shall leave the room at once, अब ये आदेश दिया जा रहा है कि कमरे से बाहर निकल जाओ। दूसरा है प्रोमिस यानी वादा, you shall be rewarded, इसमें वादा किया जा रहा है इसलिए यहाँ पे यू के बाद शैल का यूज होगा। थ्रीट, धमकी, अब धमकी दी जा रही है कहीं पर तो वहाँ पर ये इंटरचेंज हो जाएंगे, आई और वी के साथ विल लगेगा, यू और बच गए वो उनके साथ शैल लगेगा। डिटर्मिनेशन, दृढ़ संकल्प, दृढ़ संकल्प हो कहीं पे तो आपको ये इंटरचेंज कर देने हैं। और कंपल्सन यानी अनिवार्यता हो तब हम इनको इंटरचेंज कर देंगे। समझ में आ गया? पांचों है आदेश, वादा, धमकी, दृढ़ संकल्प और अनिवार्यता। आगे बढ़ते हैं। यूज टू, ये मॉडल है यूज टू, यूज्ड टू ये पास्ट हैबिट बताने के लिए किया जाता है। सब्जेक्ट, यूज टू, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। आपको पता है वर्ब से पहले मॉडल का यूज किया जाता है। अब नीचे एग्जाम्पल है, मैं सुबह घूमने जाया करता। अब इसमें करता था, पास्ट हैबिट है इस, यानी अपनी पास्ट की हैबिट बता रहा है, इसलिए हम यहाँ पे यूज करेंगे यूज टू। आई, फिर यहाँ पे यूज टू, ये थोड़ा साफ नहीं लिखा जा रहा, आप सुन लीजिए। I use to go for a walk in the evening, morning, यहाँ पे मॉर्निंग आएगा, सुबह है, समझ में आ गया। यानी पास्ट हैबिट को बताने के लिए यूज टू किया जाता है। कई बार सेंटेंस में यूज टू दे दिया जाता है आपको कंफ्यूज करने के लिए, यूज टू, तो आपको वहाँ पर कंफ्यूज नहीं होता है, यूज टू होता ही नहीं है कोई, यूज, यूज टू ही होता है। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। जैसे एक और एग्जाम्पल है, वह शराब पिया करता था, he use to drink wine, ये उसकी पुरानी आदत थी, इसलिए हम यहाँ पर यूज टू का प्रयोग करेंगे। आगे चलते हैं। ये है शुड, मस्ट और टू। ये जो हैं ये बहुत कंफ्यूजिंग हैं, ये हर बच्चे को कंफ्यूज करते हैं। शुड, मस्ट और ओट टू, इन तीनों का मतलब एक ही होता है, चाहिए। शुड, मस्ट और ओट टू। ये शुड के और भी रूल हैं, पहले हम इनसे शुरुआत करते हैं। शुड ड्यूटी, मतलब शुड ड्यूटी के लिए यूज किया जाता है, मैं बता देता हूँ। शुड ड्यूटी या एडवाइस, एडवाइस यानी सलाह के लिए भी किया जाता है। Suggestion, you should study English, इसमें एडवाइस दी जा रही है, यानी यहाँ पर शुड का यूज होगा। एडवाइस के लिए शुड का यूज किया जाता है। ये इसमें ड्यूटी भी है। मस्ट ड्यूटी प्लस कंपल्सन, यानी ड्यूटी तो करनी ही है और कंपल्सन यानी बाध्यता भी है। अगर आप नहीं करोगे तो कुछ न कुछ हो सकता है, मतलब कुछ ना कुछ तो हो सकता है। ओट टू मोरल वैल्यूज यानी नैतिक कर्तव्य, नैतिक कर्तव्य जैसे देश के प्रति। इसका एग्जाम्पल है we ought to love our country, यानी ये नैतिक कर्तव्य है कि हमें अपने देश से प्रेम करना चाहिए। मस्ट का एग्जाम्पल जैसे a soldier must fight for his country, मतलब इसमें बाध्यता है कि सोल्जर अगर सोल्जर है यानी सैनिक है तो वो तो लड़ेगा ही, यहाँ पर मस्ट का यूज करेंगे। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। जैसे you should read, तुम्हें पढ़ना चाहिए, अगर नहीं पढ़ेगा तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा। इसमें आगे कुछ दे नहीं रखा है, अगर कुछ दे रखा हो फिर इसके हिसाब से करेंगे, फिलहाल तो यही करेंगे, तुम्हें पढ़ना चाहिए, you should read. आगे बढ़ते हैं। ये है तुम्हें पढ़ना चाहिए क्योंकि तुम्हारे एग्ज़ाम आ रहे हैं। अब इसमें बाध्यता है क्योंकि एग्ज़ाम आ रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो हो सकता है, फेल भी हो सकते हैं, तो you must read as your exam is coming. अब यहाँ पर हम मस्ट का यूज करेंगे, यहाँ पर हम मस्ट का यूज करेंगे क्योंकि यहाँ पर बाध्यता है कि तुम्हारे एग्ज़ाम आ रहे हैं, इसलिए तुम्हें पढ़ना पड़ेगा। समझ में आ गया? ओट टू का और एग्जाम्पल देखते हैं। ये ओट टू है, हमें अपने बड़ों का सम्मान करना चाहिए, अगर नहीं करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर ओट टू यानी ये नैतिक कर्तव्य के बारे में बता रहा है, ये नैतिक कर्तव्य के बारे में बताए तब हम वहाँ पर ओट टू का यूज करेंगे। मस्ट में अगर मस्ट तभी यूज होगा जब कुछ ना कुछ हो, अगर हम उस काम को नहीं करें तो कुछ ना कुछ हो। हमने ऊपर एग्जाम्पल देखा था एग्ज़ाम कमिंग, ऐसे ही ओट टू नैतिक कर्तव्य के लिए होता है। समझ में आ गया? एक और बात बता देता हूँ मैं, अगर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो, यानी पॉसिबिलिटी आसमान छू रही हो, बहुत ज़्यादा हो, तब हम वहाँ पर मस्ट का यूज करेंगे, हम वहाँ पर मस्ट का यूज करेंगे। एग्जाम्पल से समझाता हूँ। He stays in five star hotels and travels by flight, he must be very rich. आप सुन लीजिए, he stays in five stars hotel and travels by flight, he must be very rich. अब ये वह इसकी हिंदी बनी है, वह फाइव स्टार होटल में ठहरता है और फ्लाइट प्लेन से यात्रा करता है, तो अब वो अमीर होगा, ये ज़्यादा संभावना है क्योंकि गरीब तो फाइव स्टार होटल में नहीं ठहर सकता और प्लेन से यात्रा नहीं कर सकता, तो वह ज़्यादा संभावना है, यानी यहाँ पर मस्ट का यूज होगा। समझ में आ गया? ज़्यादा संभावना के लिए मस्ट का यूज। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको एक और रूल बता देता हूँ जो एग्ज़ाम में इम्पोर्टेंट है। ये जो मस्ट है इसका नेगेटिव बनाइए आप, क्या बनेगा? कमेंट में इसका आंसर लिखिए। मस्ट का हम नेगेटिव क्या कर सकते हैं? जैसे विल का नेगेटिव will not, shall का नेगेटिव शैल नॉट, शुड का नेगेटिव शुड नॉट. तो मस्ट का बताइए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है ये कि मस्ट जो है इसका नेगेटिव क्या होगा। मैं बता देता हूँ, अगर आप कुछ भी सोच रहे हैं नीड नॉट के सिवाय तो आप गलत हैं। इसका जो नेगेटिव बनेगा वो नीड नॉट होगा। जैसे है you must not do that, तो you need not do that. Must not नहीं आएगा, नीड नॉट आएगा। समझ में आ गया? अब नीड के बारे में ही पढ़ते हैं। नीड है आवश्यकता है, ज़रूरत है। जैसे आपको अब इंग्लिश की ज़रूरत है, आप इंग्लिश पढ़ रहे हो, you need English. ये हमने पढ़ा, इसका प्रयोग वर्ब से पहले होता है। ये है मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, ये सेंटेंस है, मतलब ज़रूरत हो, आवश्यकता है, तब हम वहाँ पर नीड का यूज करेंगे। ये तो एक वर्ड भी है, कॉमन सा रूल है ये, यानी कहीं पे आवश्यकता हो या ज़रूरत हो तब हम वहाँ पर नीड का यूज करेंगे। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। ये लास्ट है डेयर। डेयर का अर्थ होता है साहस है, हिम्मत है। सब्जेक्ट प्लस डेयर, यानी ये वर्ब से पहले ही सा सभी का यूज होगा। आप देख सकते हैं ये जो वर्ब है इससे पहले ही सभी का यूज हो रहा है, तो मॉडल का यूज वर्ब से पहले ही किया जा सकता है। डेयर दुस्साहस व्यक्त करता है, यानी अगर आप में साहस है या हिम्मत है तब आप वहाँ पर डेयर का यूज करेंगे। जैसे कोई भूतिया हवेली है, अब आपको उस उसके अंदर जाने का साहस नहीं है या उसके अंदर जाने का साहस है, तब आप कहेंगे मुझ में उधर जाने का साहस है। हिंदी में तो आप कह देंगे कि मुझ में उधर जाने का साहस है, इंग्लिश में कहेंगे I dare to go there, मतलब मुझ में उधर जाने का साहस है। अगर आपको इसमें से कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो हमने डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे रखी है, आप वहां से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, फिर आराम से समझ सकते हैं इन रूल्स को। ये आपको समझ में आ गए होंगे, बहुत ईजी है modals, ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में हम modals की एक्सरसाइज लेकर आएंगे। जय हिंद।